प्रिया दर्शकों, हर हर महादिप, आप सभी लोगों का सनातनास्ता ग्यान चेनल में हारी कविनंदन एवों स्वागत हैं यदि आप पहली बाद हमारे चेनल में आये हैं, तो इस चेनल को सब्सक्राइब फ़ुन से करें प्राय देखा जाता है कि जब राहु की महादसा चलती है, तो विक्ति को मानसिक अशांती होती है, चिर्चिडापन होता है अनेक परकार के शारिरी कष्ट भी होते हैं, वैसे देखा जाएं, तो यदि कुंडली में राहुगरा अच्छा है, तो अकास्मिक धनलाग बेकराता है, यदि राहु की स्थिति अच्छी नहीं है, तो अनेक परकार की बादाएं आ जाती है कारियों पे, बनते बनते कारे विगड़ जाते हैं, भाग दोर लगी रहती है, कठिन परिस्तरम करने के बावजूद भी, जितनी मेहनत करते हैं, उतना फल प्राप नहीं होता है, तो इससे मुक्ति के लिए, इससे छुटकारप प्राप्ति के लिए एक बहुती सरल उपए बताता हूँ, माभगवती के आराधना करें, और माभगवती को नीले रंग का पुस्प अरपन करें, हो सकें तो नित्य शब्सति का पाठ करें, यदि सब्सति का पाठ नित्य नहीं कर सकतें, तो दुरगा कवच, अरगला और कीलक का नित्य पाठ करें, यदि इतना भी नहीं कर सकतें, त सिद्ध कुंजिका इस्तोत्र का पाठ नित्य करें और साथी साथ लाजवन्ती रप्न को धारन करें और पक्षियों को दाना डालना प्रारम कर दें देखना जो राहु से कष्ट मिल रहा था मानसिक असांति शारिरी कष्ट कार्यों में बादाएं चिरचिडापन अनेक प्रक झाल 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 झाल